हिमाचल प्रदेश के पहले सामुदायिक रेडियो रेडियो सोलन नब्बे दशमलव चार मेगा हर्ट्ज़ पर आप सभी का रेडियो दोस्त अनिल आपका बहुत बहुत स्वागत करता है। और लिसनर्स, व्यूवर्स, आज हम पहुंचे हैं doctor Y S Parmar university Nauni. आज का ये जो इंटरव्यू है बहुत ही ख़ास होने वाला है, ख़ासकर हमारे किसान व बागवान भाइयों के लिए, क्योंकि इस साक्षात्कार के माध्यम से हम बहुत सी बातें आपको बताने वाले हैं horticulture के बारे में, क्या कुछ है बागवानी, क्या कुछ इसमें करियर स्कोप है, किस तरह के इसमें शोध होते हैं यूनिवर्सिटी में, ये तमाम सवालों के जवाब आज हम जानने वाले हैं डॉक्टर Manish Kumar जी से।
नमस्कार
आ, सर, बहुत सी बातें आज आपके साथ हम करने वाले हैं horticulture को लेके।
जी।
बहुत से हमारे युवा साथी हैं, किसान व बागवान भाई है। सबसे पहले ये बता दीजिए सर, जो बागवानी है, जो बागवानी शब्द है, ये क्या है?
देखिए अनिल जी, भारत एक कृषि प्रधान देश है और कृषि हम प्राचीन समय से ही कृषि को एक व्यवसाय का दर्जा हमारे देश में मिला है।
बिल्कुल।
आप सब जानते हैं कि पहले नौकरी चाकरी करने वालों को तो चतुर्थ श्रेणी का दर्जा मिलता था और जो लोग खेती से जुड़े थे वो सर्वश्रेष्ठ माने जाते थे।
जी। जी। जी।
उसी दिशा में कृषि एक आय का साधन निरंतर बनता रहे तो इसमें बहुत सारे आयाम हैं जिनमें बागवानी एक आयाम है और सबसे सर्वश्रेष्ठ है क्योंकि ये सीधा सीधा किसानों और बागवानों से की आय से जुड़ा है।
जी। जी जी।
कोई व्यक्ति जब फूलों की खेती करता है, फलों की खेती करता है या सब्जियों की खेती करता है तो जिस स्तर पर वो खेतों में जो उसका खेतों में जो क्षेत्र होता है उसको बागवान हम कहते हैं और वहीं से उसको बागवानी का शब्द मिला है कि जो बागवान फूलों की, सब्जियों की या फलों की खेती से जुड़ा है उसे हम बागवान कहेंगे और व्यवसाय को बागवानी कहेंगे या औद्यानिकी कहेंगे।
जी। जी जी। जी।
जैसे उद्यान है तो औद्यानिकी कहेंगे और अगर बागवान है तो बागवानी कहेंगे।
जी जी। जी, हिमाचल के पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर वाई एस परमार जी के नाम पे समर्पित है doctor Y S Parmar university.
जी जी
1985 में इसकी शुरुआत हुई।
जी।
सवाल ये है सर कि जो डिपार्टमेंट ऑफ horticulture है, ये कब जुड़ा यूनिवर्सिटी के साथ?
आ, यशवंत सिंह परमार जी को हम सब लोग जानते हैं और बागवानी के प्रति उनका लगाव यही कारण है कि इस प्रदेश में ये पहला प्रदेश है जहाँ पर औद्यानिकी या बागवानी और वानिकी विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी देश भर में।
जी जी। जी जी।
और परमार जी के नाम पर इसको रखा गया उन्नीस सौ पचासी में।
जी जी।
फिर आगे संभावनाएं थी कि किस तरह के कॉलेज इसमें होने चाहिए, तो पहला कॉलेज जो था उन्नीस सौ पचासी में वो बागवानी महाविद्यालय या कॉलेज ऑफ horticulture का अस्तित्व आया था।
जी जी। जी जी।
तो उन्नीस सौ से ये कॉलेज सतत रूप में कार्य कर रहा है। बागवानों या अनुसंधान फलों के क्षेत्रों में, सब्जियों के क्षेत्र में और फूलों के क्षेत्र में शैक्षणिक गतिविधियां, हमारे छात्र छात्राएं जो दसवीं के बाद या प्लस टू के बाद जो इस क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए शैक्षणिक गतिविधियां हैं।
जी जी।
और जो अनुसंधान हमारे यहाँ विभिन्न विभागों के माध्यम से हो रहा है उसे किसानों तक कैसे ले जाए जाए, तो इसलिए अनुसंधान किसानों के लिए प्रचार और प्रसार उस अनुसंधान का और छात्र छात्राओं के लिए शैक्षणिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ पचासी में इस कॉलेज की स्थापना की गई।
जी। और सर स्टूडेंट्स के पर्पज़ से आपसे सवाल करें तो कितनी इसमें करियर संभावनाएं हैं horticulture के क्षेत्र में?
ये बहुत अच्छा प्रश्न है।
जी।
वैसे मैं आपको बताऊं, आज तक चाहे हमारे यहाँ से बीएससी horticulture के छात्र हैं, एमएससी के या पीएचडी के हैं, कोई मिलेगा नहीं आपको, वो कुछ ना कुछ जरूर कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
इसलिए प्रचुर संभावनाएं हैं।
जी जी।
वो चाहे सरकारी नौकरी में हैं या मल्टीनेशनल कंपनीज में है, या बच्चे अब तीन चार का समूह, अब स्टार्टअप का जमाना चला है, तीन चार का समूह बना करके वो अपने कार्य अभी प्रारंभ कर रहे हैं।
जी जी। जी जी।
जैसे कोई नर्सरी, फूलों की नर्सरी से जुड़ रहा है, कोई फलों की नर्सरी से जुड़ रहा है, कोई बेमौसमी उत्पादन से जुड़ रहा है, कोई मशरूम की खेती कर रहा है। बहुत सारी संभावनाएं जो हैं वो आय के साथ बागवानी के व्यवसाय से जुड़ी हुई हैं।
बिल्कुल सर। जी।
तो इसलिए हमारे शत प्रतिशत बच्चे जो निकल रहे हैं वो एक व्यवसाय के साथ अपनी आय का साधन इसको बना रहे हैं। और इसलिए हमें निरंतर संख्या बागवानी में हर वर्ष जितनी हम सीटें, चाहे वो बीएससी में निकालते हैं, एमएससी में निकालते हैं, पीएचडी में निकालते हैं, पूरी की पूरी भर जाती हैं, कोई कमी नहीं है।
जी। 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 कोई स्टूडेंट अपना करियर देखता है horticulture में, बेसिक क्राइटेरिया क्या है इसमें, किस तरह वो आ सकते हैं?
आ, हमारे छात्र या तो बीएससी horticulture के लिए आएंगे तो उसके लिए प्लस टू क्वालिफिकेशन है, हम अपना एंट्रेंस टेस्ट करते हैं, उसमें अपीयर होते हैं और मेरिट के आधार पर वो आते हैं।
जी जी। जी।
सौ सीटें हमारी उसमें रहती हैं।
जी जी।
जो स्नातक स्तर पर बागवानी या कृषि में दूसरे प्रदेशों में या दूसरे कृषि विश्वविद्यालय में या बागवानी विश्वविद्यालय में जो बीएससी करके आते हैं उनके लिए एमएससी अपने छात्रों के लिए भी और उनके लिए वो एमएससी में हमारे यहाँ नौ विभाग हैं जिसमें हम मास्टर्स का प्रोग्राम जो है वो चलाते हैं, तो उसमें आते हैं और उसके बाद एमएससी के बाद वो पीएचडी के लिए भी क्वालिफाई करते हैं।
जी। जी।
उन्हीं नौ विभागों में हमारे पीएचडी भी चल रही है। जैसे फलों का विभाग है, फूलों से संबंधित विभाग है, सब्जियों का है, एंटोमोलॉजी का डिपार्टमेंट है जिसमें कीड़े मकोड़े और मधुमक्खियों के ऊपर हमारे छात्र छात्राएं पढ़ते हैं। प्लांट पैथोलॉजी का विभाग है, जो बीमारियां हैं इन फसलों की उनके ऊपर हम शैक्षणिक कार्यक्रम चलाते हैं।
जी जी।
और एक बड़ी समस्या किसान और बागवान को रहती है कि कई बार उसका पूरे का पूरा जो प्रोड्यूस है वो मार्केट तक नहीं पहुंच पाता, वहीं बच रहा है, तो उसके लिए पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी है, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डिपार्टमेंट है कि जो हमारे पास बच रहा है, जो मार्केट के लायक नहीं है, उससे हम क्या क्या कर सकते हैं।
जी जी। जी जी।
अचार, चटनी, मुरब्बा की हम अक्सर बात करते हैं, जूस निकालने की बात करते हैं, तो वो विभाग है। एग्री बिजनेस मैनेजमेंट का हमारे इन ये जो हमारा उत्पादन होता है फलों सब्जियों का, इनको मार्केट तक कैसे पहुंचाया जाए, तो एग्री बिजनेस मैनेजमेंट का डिपार्टमेंट भी हमारे डिपार्टमेंट है।
जी जी।
इसके अतिरिक्त प्लांटिंग मटेरियल की महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है फलों का, फूलों का, सब्जियों का, तो सीड साइंस एंड टेक्नोलॉजी का नौवां विभाग जो है वो हमारे इस कॉलेज ऑफ horticulture में है। तो कुल मिलाकर के नौ विभाग हैं जो शैक्षणिक गतिविधियां भी चलाते हैं और किसानों की समस्याएं क्या क्या हैं उसके ऊपर अनुसंधान भी करते हैं और उसके प्रचार के लिए प्रसार और प्रचार का निर्देशालय भी हमारा अलग से है।
जी। Doctor Y S Parmar university जानी जाती है शोध के लिए, रिसर्च के लिए।
जी।
बागवानी की हम बात करें तो सर किस तरह के यहाँ पे रिसर्च होते हैं?
ये अच्छा प्रश्न है अनिल जी आपका।
जी।
देखिए, हम पर्वतीय क्षेत्रों के लोग हैं और बहुत सारे प्रदेश और भी पर्वतीय क्षेत्रों में, पर जो तकनीक हमारे विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने समय समय पर विकसित की है वो पूरे भारतवर्ष के अन्य पर्वतीय क्षेत्रों में भी के किसानों के लिए वो सही बैठती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और चाहे उत्तराखंड है, चाहे जम्मू कश्मीर है, नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय के क्षेत्र हैं, वहाँ के किसान और बागवान भी, वहाँ भी वो तकनीक जो है वो बिल्कुल सही बैठती है, सटीक बैठती है और वो उससे लाभान्वित हो रहे हैं।
जी।
उन्नीस सौ पचासी से ही हमारे वैज्ञानिक सतत अनुसंधान कर रहे हैं, चाहे वो सेब के ऊपर है या अन्य बागवानी फसलों के ऊपर है, सब्जियों के ऊपर है। आप समझते हैं सोलन का क्षेत्र बेमौसमी सब्जी उत्पादन में पूरे प्रदेश में ही नहीं भारतवर्ष में जाना जाता है।
बिल्कुल।
हमारे किन्नौर और ऊपर के अन्य पर्वतीय क्षेत्र ऐसी कई सब्जियां हैं जिनके बीज उत्पादन के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने अनुसंधान किया है जो पूरे भारतवर्ष में चला है। सपरून की आप जानते हैं, सपरून वैली 1935 से लेकर के आज तक कॉलीफ्लावर मतलब फूल गोभी का जो बीज उत्पादन होता है वो प्रदेश ही नहीं, देश ही नहीं, उससे बाहर भी पहले जाता रहा है, तो माना गया है।
जी जी। हाँ जी, हाँ जी। जी।
इसलिए फूलों का भी, और अब तो सोलन को तो मशरूम सिटी का दर्जा है, तो मशरूम के ऊपर जो अनुसंधान है वो सर्वप्रथम हमारे विश्वविद्यालय ने ही किया था।
मशरूम सिटी कहा जाता है। बिल्कुल।
ऐसे बहुत सारी ऐसी कृषि प्रौद्योगिकी हैं, तकनीकें हैं जो हमारे विश्वविद्यालय ने हमारे कॉलेज से विकसित हुई हैं और पूरे हिमाचल प्रदेश में और देश भर में प्रचलित हैं, किसानों को लाभ दे रही हैं।
जी। अ, सर देश भर से किसान व बागवान भाई यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आते हैं। जो उनका ट्रेनिंग का एक प्रोसेस रहता है वो किस तरह का रहता है, किस तरह उन्हें ट्रेन किया जाता है?
देखिए, मूलतः सेब की खेती के बारे में हम जाने जाते हैं, या इस क्षेत्र में अन्य फसलें हैं, फल फल हैं, जैसे अखरोट हो गया, कीवी के लिए हमारा नाम है देश भर में, कीवी का चाहे प्लांटिंग मटेरियल है चाहे उसके ऊपर अनुसंधान है, या बेमौसमी सब्जी उत्पादन या फूलों की खेती, मशरूम उत्पादन, तो जिस किसी समूह को, किसानों के समूह को आवश्यकता होती है वो अपने प्रदेश के जो निदेशालय रहते हैं, कृषि का निदेशालय या बागवानी का निदेशालय, उसके माध्यम से वो हमारे वाइस चांसलर को भी लिख सकते हैं, हमें भी लिख सकते हैं, या हमारे निदेशक जो प्रसार और प्रसार शिक्षा के हैं, डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन एजुकेशन है, उनको लिख सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और जैसे जैसे समय की उपलब्धता रहती है हम उनको समय देते रहते हैं। और यहाँ पर तीन दिवसीय, सात दिवसीय या एक महीने के प्रशिक्षण व्यावसायिक स्तर पर हम लोग चलाते हैं। और हमें देखते हैं कि कोई ना कोई किसी ना किसी प्रदेश से आए दिन कोई ना कोई किसानों का समूह हमारे इस विश्वविद्यालय में रहता है और हमारी जो तकनीक है, हमारे जो वैज्ञानिकों का योगदान है, वो उससे लाभ प्राप्त करता रहता है।
जी। जी।
हमने एक और तकनीक विकसित की है, हमारे हेल्पलाइन हेल्पलाइन नंबर है डायरेक्टरेट में, वो भी हम किसानों को देते हैं।
हम्म हम्म।
हमारे वैज्ञानिक स्वयं प्रेरणा से किसानों को अपने मोबाइल नंबर भी देते रहते हैं, इसलिए वो सीधा संपर्क जो है हमारे वैज्ञानिकों के साथ भी रहते हैं।
जी सर, जो हिमाचल का सेब है वो पूरे भारतवर्ष में फेमस है, ख़ासकर शिमला का। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शिमला के कोटगढ़ से ही सेब की पैदावार शुरू हुई थी।
जी।
सवाल ये है सर कि जब भी सेब की पैदावार की बात आती है तो ये ठंडे इलाके में लगता है जहाँ पे थोड़ा नरम सा मौसम रहेगा।
हम्म।
अगर हम डाउन हिमाचल चले जाएं, बिलासपुर, मंडी, कांगड़ा, यहाँ पे सेब की पैदावार कम है। हालांकि अब नई नई तकनीक आ रही है, पहाड़ी जो इलाके हैं वहाँ पे सेब तो पैदा हो रहे हैं, लेकिन जो थोड़ा गर्म इलाके हैं, डाउन में है, वहाँ पे पैदावार थोड़ा कम है।
जी। इसके पीछे कारण आपने स्वयं आपके प्रश्न में ही उत्तर था कि सेब अपेक्षाकृत ठंडे क्षेत्रों की फसल है।
जी। हम्म हम्म।
सर्दियों में जितनी ठंड पड़ेगी, बर्फ पड़ेगी, हम ये मानते हैं कि एक हजार के आसपास घंटे जो हैं वो चार डिग्री सेंटीग्रेड या उससे कम के जलवायु अगर आपके सेब के पौधे को मिलती है तो जो आने वाले वर्ष में उसका उत्पादन होगा वो अधिक गुणवत्ता होगा।
हम्म हम्म। जी जी। जी।
किन्नौर को हम समझ सकते हैं कि किन्नौर में आजकल सेब का उत्पादन और कश्मीर का सेब का उत्पादन लगभग गुणवत्ता एक जैसी है।
एक जैसी है दोनों की।
और फिर उसके बाद शिमला है जहां पर हमें अच्छी जलवायु मिलती है। निचले क्षेत्रों में अपेक्षाकृत गर्म क्षेत्र हैं, पर उसमें भी अब अनुसंधान हुआ है और ऐसी कई प्रजातियां अब आई हैं जो निचले क्षेत्रों में भी लोगों ने जिनको लगाना शुरू किया है और वो अपेक्षाकृत अधिक गर्म क्षेत्रों में सेब के फल का उत्पादन जहां संभव हो पा रहा है, लेकिन उतनी गुणवत्ता का नहीं होगा जितनी गुणवत्ता का किन्नौर और शिमला में होता है।
जी। जी जी। नहीं होगा।
फिर भी एक आय का साधन वो आने वाले समय में निचले क्षेत्र के किसानों और बागवानों के लिए रहेगी, ये निश्चित है।
ऐसी कौन सी वैरायटीज़ है सेब की जो डाउन एरिया में लगाई जा सकती?
मूलतः अभी हम अन्ना और डॉर्सेट दो प्रजातियां हैं जिनका, और निचले क्षेत्रों में हमारे एक बागवान थे, बड़े अग्रणी बागवान थे, हरिमन के नाम से, हरिमन 99 के नाम से उनकी भी एक किस्म है जिसको भारत सरकार ने मान्यता दी है, वो भी इस किस्म का प्लांटिंग मटेरियल तैयार करके किसानों के बीच में दे रहे हैं।
जी जी। हम्म हम्म। हरिमन जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ये तीन किस्में प्रमुख रूप से किसानों और निचले क्षेत्र के किसानों और बागवानों में प्रचलित हो रही हैं।
जी बिल्कुल सही कहा सर आपने जी।
जी, परंतु मैं कहूंगा कि इसके अतिरिक्त जो अपेक्षाकृत मध्य पर्वतीय क्षेत्रों के बागवान हैं वो सेब को छोड़ करके दूसरी फसलें हैं हमारी, आड़ू की है, खुमानी की है, पलम की है, कीवी की है, पिकान नट की है, इसके ऊपर वो ज़्यादा फोकस करेंगे तो ये निश्चित रूप से उनके लिए आय का साधन
एक सवाल और है सर, अ, गर्म इलाकों से जुड़ा हुआ है। गर्म इलाकों में आम बहुत ज़्यादा होते हैं, पर में बिल्कुल ना के बराबर होते हैं, तो कभी रिसर्च में इस ये भी चीज़ हो सकती है कि अपर इलाकों में भी आम की खेती आने वाले टाइम में हो सकती है?
बनेगी। जी, क्यों नहीं हो सकती है, लेकिन हमारा जो दृष्टिकोण रहता है वो किसान सबसे अधिक आय किस उसको खेती से रहेगी वही रहता है। इसलिए तो भारत सरकार ने एक योजना लाई है कि एक जिला एक उत्पाद।
एक उत्पाद।
मुझसे अगर आप पूछेंगे तो मैं फिर भी कहूंगा कि सिरमौर क्षेत्र के बागवान लहसुन, अदरक और हल्दी पर फोकस करेंगे या कुछ बेमौसमी सब्जियों के ऊपर फोकस करें, वो सेब की तरफ ना जाएं।
बिल्कुल। जी जी।
शिमला के बागवान सेब में जितना अधिक कर सकते हैं उतना करें।
सेब पे।
सोलन के बागवान अगर फल करना चाहते हैं तो आड़ू, प्लम और कीवी का उत्पादन कर सकते हैं, पिकान नट का उत्पादन कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो हमें क्यों जहां सेब हो रहा है वहां आम वाले को क्यों घुसा देना है?
हाँ, ये बात तो है।
आम निचले क्षेत्रों के लोग आम की खेती करें, निचले क्षेत्रों के लोग अनार की खेती करें, संतरे की खेती करें।
बिल्कुल।
और बड़ी परियोजना है हिमाचल प्रदेश सरकार की, सीवा प्रोजेक्ट चल रहा है, उसमें इन्हीं अनार, संतरा और संतरा से जुड़ी हुई अन्य फसलों को और खुमानी जैसी फसलों को अब बढ़ावा हम निचले क्षेत्रों में देने वाले हैं।
अभी थोड़ी देर पहले सर आपने बताया था कि जो जेन्युइन भी है कि हम पर्वतीय क्षेत्रों के लोग हैं। सवाल ये है सर यहाँ पर कि हिमाचल प्रदेश जैसे एरिया में, राज्य में बागवानी की संभावनाएं कितनी अपार हैं?
प्रचुर संभावना है।
जी।
ऐसे ऐसे क्षेत्र हैं मध्य पर्वतीय और ऊपरी क्षेत्र, कई बार किसान ये सोचता है कि मैं क्या छोड़ूं और क्या करूं।
हम्म हम्म हम्म।
सेब की खेती के अलावा अन्य फल हैं उनकी खेती हो रही है, उन्हीं क्षेत्रों में आप सब्जियों की खेती कर सकते हैं, उन्हीं क्षेत्रों में आप मसाला फसलों की खेती कर सकते हैं, उन्हीं क्षेत्रों में आप फूलों की खेती कर सकते हैं, वहीं आप मशरूम की खेती भी कर सकते हैं, वहीं बगीचे में आप 20-25 बक्से मधुमक्खियों के रखे बक्से रख करके आप शहद एक का उत्पादन कर सकते हैं, वो आपके लिए आय का साधन कर, मतलब वन औषधीय फसलें एक आने वाले समय में एक बहुत बड़ी संभावना जो है वो बागवानी के क्षेत्र में उभर कर आने वाली है।
जी।
मैं कहता हूं हिमाचल प्रदेश के बागवान को बहुत बड़ा आशीर्वाद जो है जलवायु का रहा है कि जिस भी खेती में ये जुड़ेंगे ये इनके लिए आय का साधन बनेगी।
बिल्कुल। जी। सर चैलेंजेस क्या हैं आज के दौर की हम बात करें तो horticulture के फील्ड में?
ये बहुत अच्छा प्रश्न है अनिल जी। सबसे बड़ा चैलेंज है इस हिमाचल प्रदेश में पहला देश का ही नहीं एशिया का बागवानी और वानिकी विश्वविद्यालय है।
जी।
जो किसान और बागवान व्यावसायिक खेती बागवानी में करना चाहते हैं उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज है कि वो विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों से जुड़े, वो वैज्ञानिक रूप से इससे करें और विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों से जुड़े।
जी।
हमारे अनुसंधान केंद्र हैं पूरे प्रांत में, हमारे प्रचार प्रसार के केंद्र हैं, कृषि विज्ञान केंद्र हैं, तो कहीं ना कहीं किसी के संपर्क में रह करके ये करें। दूसरा जो चैलेंज है, जो चुनौती है, वो अच्छी गुणवत्ता का प्लांटिंग मटेरियल उसको मिलना चाहिए।
जी।
और वो फिर चाहे वो अगर ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में है तो सेब की कौन सी किस्म है जो वहां के लिए उपयुक्त है, जो मध्य पर्वतीय क्षेत्रों के लिए वो कौन सी किस्म है, और जो निचले पर्वतीय क्षेत्रों के लिए और कौन सी किस्म है। फिर उसके लिए प्लांटिंग मटेरियल, सब्जी में अगर टमाटर है तो कौन सी किस्म लगानी है, किसमें लगानी है, मटर की कौन सी किस्म लगानी है, किसमें लगानी है, उसका बीज कहां से मिलेगा। तो ये सारी बातें जो हैं ये सब चुनौतियां हैं। लेकिन अगर किसान और बागवान कहीं ना कहीं इस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों के संपर्क में है तो ये कोई चुनौती नहीं है। एक दो वर्षों के अभ्यास के बाद वो पूरे के पूरे तरह आय का साधन ये व्यवसाय उनके लिए बन रहा है।
Doctor Y S Parmar university अपने बेहतरीन कार्यों के लिए जानी जाती है और अभी प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना अगर सक्सेस हुई है, सफल हुई है, तो जो यहाँ के वीसी साहब हैं उनके जो भी प्रयास है उसके चलते हुए, उस पर दो शब्द आपके।
ये बहुत अच्छा प्रश्न है कि कृषि में उपज बढ़े, आमदनी बढ़े पर लागत कम हो, और कृषि के जो उत्पाद है उसकी गुणवत्ता खाने, एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह आजकल कृषि के उत्पाद पर लगता है कि लोग कई तरह की तकनीक अपनाते हैं अपनाते हैं जिसमें केमिकल्स का प्रयोग बढ़ रहा है जो स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है।
जी। बिल्कुल।
हमें कंज्यूमर के बारे में भी सोचना है, उसका वो जो अगर हमारे प्रोडक्ट को खा रहा है तो उसका स्वास्थ्य ठीक रहे।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उसके लिए हमारी जो प्राकृतिक कृषि पद्धति है वो बिल्कुल सटीक बैठती है। इसकी लागत कम है, आमदनी से ज़्यादा है और इससे जो प्रोडक्ट निकलता है वो बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक है। इसलिए आने वाले समय में ये एक बहुत बड़ा व्यवसाय बनने वाला है। तो मुझे यही आग्रह करना है, जैसे आपने बताया कि हमारे विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर और बहुत सारे अब और भी लोग, कई किसान हैं, प्रगतिशील किसान हैं, इससे जुड़े हुए हैं, तो पूरे जोर शोर से भरसक प्रयास कर रहे हैं कि इसके इसके भी हम प्रसार और प्रसार करेंगे और आने वाले समय में ये एक बहुत बड़ा व्यवसाय बनने वाला है।
जी जी। जी जी। जी, बहुत शुक्रिया सर आपका।
नमस्ते।
ये थे doctor Manish Kumar ji, dean horticulture college के doctor Y S Parmar university Nauni से, जिन्होंने बागवानी के क्षेत्र में बहुत सी बातें बताई है और अपनी बातों के माध्यम से इन्होंने सिर्फ इतना ही कहा है कि ये उभरता हुआ एक क्षेत्र है, खासकर हिमाचल जैसे पहाड़ी इलाकों में। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।